नमस्कार। कल मैंने आपको ये बताया था कि जो बड़ी बड़ी किडनैपिंग्स जिनकी डीलिंग दुबई से हुआ करती थी, बड़े ऑपरेटर्स थे, बड़ा सिंडिकेट था वहाँ पर हवाला का, और बबलू श्रीवास्तव जैसे मास्टरमाइंड यहाँ पर किडनैपिंग को एग्जीक्यूट कराने के लिए। इसका सिलसिला कुछ थमने सा लगा। बबलू श्रीवास्तव के कम्युनिकेशन चैनल सब ब्लॉक कर दिए सीबीआई ने। दुबई में जो ट्रेडिशनल इनके हवाला के ऑपरेटर्स थे वो शिफ्ट हो गए, भाग गए, मारे गए। इसका फ़ायदा लोकल क्रिमिनल्स ने उठाया और ये जानकारी हो ही रही थी सबको कि किस तरह से किडनैपिंग हुई और किसकी कितनी अखबारों में बराबर निकलता रहा, किसमें किस तरह के टारगेट से कितना पैसा वसूला जा सकता है। इसका फ़ायदा उठा के स्थानीय जो छोटे मोटे क्रिमिनल थे, छोटा छोटा काम करते थे, उनको ये लगा कि इससे बढ़िया कोई आ, काम नहीं है। क्राइम में इधर उधर अपना अपनी एनर्जी वेस्ट करने से बढ़िया अगर कोई मोटा माल मिल जाए तो एक ही बार में हम लोग अपने, हम लोगों की जो भी हम लोगों का ध्येय है पैसा कमाने का, उसको किया जा सकता है। इस तरह की एक किडनैपिंग हुई हरिद्वार में। हरिद्वार के बहुत ही प्रमुख चिकित्सक थे डॉक्टर डी.एन. तनेजा। 16 फरवरी निन्यानवे को वो क्लिनिक से अपने घर लौट रहे थे और उनकी किडनैपिंग हो गई। एसटीएफ को भी इसमें लगाया गया, चूँकि उस समय तक बड़ी किडनैपिंग केसेस एसटीएफ ने वर्कआउट कर लिए थे। पूरी टीम हरिद्वार पहुंची, बेसिक इंफॉर्मेशन जो इकट्ठा करनी होती है वो इकट्ठा की गई। मोडस ऑपरेंडी कमोबेश वही थी, ये जो बड़े बड़े गैंग्स की हुआ करती है। प्राइमा फेसी ये लगा कि शायद ये वही लोग हैं जो अभी तक बड़ी किडनैपिंग करते आए हैं। काफ़ी कोशिश के बाद बहुत ज़्यादा लीड इसमें नहीं मिल पाई। हरिद्वार में एकदम बिल्कुल जिसको कहते हैं कि हरिद्वार में बिल्कुल दहशत का माहौल हो गया था, क्योंकि वहाँ के एक और प्रसिद्ध चिकित्सक डॉक्टर दुबलिस का पहले ही अपहरण हो चुका था जब वो अपनी रैंसम पे करके वापस आए थे।
हरिद्वार कोतवाली में इनका मुकदमा दर्ज हुआ तीन सौ चौंसठ ए में, दो सौ दो बटे निन्यानवे इनका क्राइम नंबर था। लोकल पुलिस हरिद्वार की हरिद्वार की स्पेशल ऑपरेशंस की जो एक छोटी यूनिट बनी थी वो और एसटीएफ के सभी लोग। एसटीएफ को तब तक इलेक्ट्रॉनिक सर्विलांस में काफ़ी एडवांसमेंट एसटीएफ की हो गई थी और काफ़ी आगे तक हम लोग पहुँच गए थे। तो 11 मार्च को मोदी नगर के जो फायर सर्विस है उसके फायरमैन ओंकार सिंह को गिरफ्तार कर लिया गया। हालांकि डॉक्टर तनेजा तब तक अपनी फिरौती की रकम देकर वापस चले आए थे और हम लोग ट्रेस करते करते ओंकार सिंह और उसका चाचा राजपाल सिंह इस किडनैपिंग में गिरफ्तार हुए। वहाँ से ये लोग हरिद्वार से किडनैप करके ले आए थे। मोदी नगर में उसको रखा गया था। वहीं से गाड़ियों से दूर दूर जाके पचास पचास सौ सौ किलोमीटर दूर जाके रैंसम कॉल किया करते थे। उन्हीं नंबरों को ट्रैक करते करते मेरे कहने का आशय ये था कि लोकल क्रिमिनल्स भी उस बीच में इस तरह से किडनैपिंग करने लगे कि पुलिस पर फिर बड़ा दबाव आने लगा। ये किडनैपिंग भी उन्हीं में एक थी और सब सारी एजेंसी जिसमें लग गई कि ऐसा लगता है कि फिर ये बबलू श्रीवास्तव और, और फजलुर रहमान इन लोगों का हाथ इसमें है, क्योंकि इतनी बड़ी डील, इतना बड़ा पैसे की लेन देन ये अब तक अट्ठानवे पूरे सत्तानवे अट्ठानवे और निन्यानवे में यही लोग किया कर रहे थे। अगली किडनैपिंग हुई इलाहाबाद में। इलाहाबाद ऐग्रिकल्चर इन्स्टिट्यूट का एक लड़का था मयंक सिंह। इनके पिताजी प्रकाश सिंह जो ग्राउंड वाटर डिपार्टमेंट में एग्जीक्यूटिव इंजीनियर थे, एक गाड़ी से तीन लोगों ने इलाहाबाद ऐग्रिकल्चर इन्स्टिट्यूट के बाहर ही इसकी किडनैपिंग कर ली गई, कर ली। दो दिन तक तो घर वाले नहीं पता कर पाए, लड़का है बाहर पढ़ता है, हो सकता है कहीं चला गया हो, मोबाइल इसका ऑफ हो गया हो। लेकिन जब रैंसम कॉल आई और 50 लाख रुपए की फिरौती मांगी गई, तब बात समझ में आई कि ये आ, फिर किसी बड़े गैंग ने हाथ डाल दिया। प्रकाश सिंह बहुत ही वेल ऑफ परिवार था इनका और बिल्कुल जिसको कहते हैं कि नपा तुला टारगेट अपहरणकर्ताओं ने रखा था कि किससे कितना पैसा वसूला जा सकता है।
इसमें ये किडनैपिंग हुई थी 11 मार्च निन्यानवे को और इसमें भी एसटीएफ पूरी टीम, हम लोग सारे लोग एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूट के आसपास गए, सारी जानकारी की, बिल्कुल क्लूलेस थे उस समय। इलाहाबाद में काफ़ी दिन रुके, फिर एक टीम वहाँ से लखनऊ चली आई। लखनऊ के रहने वाले थे ये लोग, यहाँ आसपास देखा गया। पुलिस तो अपना शुरू करती है तो पहले तो रंजिश से शुरू करती है कि साहब कोई रंजिश तो नहीं है, खासकर ज़मीन और प्रॉपर्टी की कोई रंजिश तो नहीं है। उसके बाद फिर दूसरा एंगल पुलिस की कहीं कोई आशनाई का मामला तो नहीं है, किसी लड़की से इसके संबंध हों, लड़की के घर वालों को ये बुरा लगता हो और फिर कहीं इसे गायब कर दिया गया हो, मार दिया गया हो। पुलिस हर पहलू पर विचार करती है और ख़ासकर इस तरह की किसी घटना में जब कोई आदमी गायब हो जाए और अपहरण हो जाए उसका, तो फिर इन सब पहलुओं पर जांच पुलिस ज़रूर करती है। इस तरह की रंजिश वाली कोई बात कहीं पता नहीं लगी और लड़की से भी किसी ऐसे किसी नंबर से कोई बात नहीं हुई है जिससे ये कहा जा सके कि यह इतनी गंभीर बात है कि इसमें किसी लड़के की किडनैपिंग भी की जा सकती है। ये दोनों चीज़ें रूल आउट हो गईं। जिस नंबर से रैंसम कॉल आई थी उस कॉल उस मोबाइल नंबर की बहुत ही गहन विवेचना की हम लोगों ने। तब तक हम लोगों का एक्सक्लूसिव सर्विलांस सेल एसटीएफ में तैयार हो गया था। हम लोग उसमें दो तीन चार तीन चार लोगों को उसमें रख लिया गया था। कहीं और से भी कहीं और से चूँकि कॉल डिटेल रिपोर्ट की डिमांड मोबाइल कंपनियों को नहीं होती थी, तो हम लोग टेलीफोन से भी मेल भेजने के पहले अगर कॉल डिटेल रिपोर्ट मांग लिया करते थे तो कॉल डिटेल रिपोर्ट मिल जाती थी। एनालिसिस पहले तो मैनुअल करते थे, उसके बाद फिर एक्सेल शीट पे एनालिसिस भी शुरू की। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि शुरू में हम लोगों में से कोई भी कंप्यूटर के बारे में नहीं जानता था, लेकिन धीरे धीरे करके लोगों को कंप्यूटर के बारे में ज्ञान हो गया, अच्छा लगने लगा, चीज़ें आगे बढ़ने लगीं, बड़े बड़े केस खुलने लगे और उससे उसमें और इंटरेस्ट पैदा हो गया कि कम समय में, यानी कम समय को बचा के हम सही लोकेशन, सही नंबर, सही पता, सही मूवमेंट और सही स्थान कंप्यूटर से लोकेट कर सकते हैं। और अब धीरे धीरे हमारे मेंबर्स के पास अपने पर्सनल लैपटॉप भी और एसटीएफ द्वारा सप्लाई लैपटॉप भी आने लगे थे, क्योंकि इस काम में जैसे कहते हैं ना, मज़ा आने लगा था।
नंबर्स के एनालिसिस से ये पता लगने लगा कि ये कुछ इसका कनेक्शन कहीं ओवरसीज़ यानी दुबई से नहीं है, कहीं दिल्ली, कलकत्ता या बम्बई से नहीं है। इसलिए उस लाइन को जिस पे हर हाल में हम लोग वहीं पहुंच जाया करते थे, क्योंकि पिछले दो सालों की बड़ी किडनैपिंग सारी अल्टीमेटली वहीं दुबई जाके रुकती थी और फिर इससे अंदाज़ लग जाता था कि कब तक छूटेगा, कितना पैसा लिया जाएगा, कैसे लिया जाएगा, ये कुछ पिक्चर क्लियर हो जाती थी। लेकिन इस बार इस तरह का कोई नंबर कहीं फिट नहीं बैठा और आप समझ सकते हैं कि किसी बड़े एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूट का बड़ा नाम है और एग्रीकल्चर के फील्ड में हमारे ख्याल से नॉर्थ इंडिया में उस तरह का कोई इंस्टीट्यूट, उतना पुराना इंस्टीट्यूट, नए इंस्टीट्यूट तो बहुत ढेर सारे हो गए, लेकिन ब्रिटिश पीरियड से पहले का भी ये इंस्टीट्यूट है और इतना नामी गिरामी इंस्टीट्यूट कोई है नहीं। और इंजीनियरिंग की डिग्री यहाँ पर उस ज़माने में मिलती थी। ये ये घटना तो 99 की है, लेकिन उससे पहले भी चालीस, पचास और साठ के दशक में भी एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग की डिग्री अकेले वहीं मिला करती थी। उनके इंजीनियरिंग के स्टूडेंट की किडनैपिंग हो गई, रैंसम की कॉल आ रही थी, एकदम जिसको कहते हैं ना गदर मच गया वहाँ पर। पुलिस पर फिर वही हमेशा की तरह दबाव, हम लोग भी वो दबाव महसूस करने लगे और अल्टीमेटली 18 मार्च को हमें सफलता मिल गई और इसमें तीन लड़के गिरफ्तार किए गए। संजय सिन्हा इंदिरा नगर का, पंकज सती गोमती नगर का और राहुल शुक्ला ये इंदिरा नगर का, ये तीन लड़के गिरफ्तार किए गए। तीनों ही लड़के इंजीनियरिंग के स्टूडेंट थे, पढ़े लिखे थे। इन्होंने अखबारों से पढ़ पढ़ के, लोगों से जानकारी करके कि पुलिस अगर हमें ट्रैक करेगी तो मोबाइल की ट्रैकिंग से कैसे बचना है, ये तरीका इन्होंने ईजाद किया और पहले से ही कम से कम चार महीने, तीन महीने पहले से ही इसकी किडनैपिंग की का प्लान बनाया। इनके पास देश भर के अखबारों में किडनैपिंग से संबंधित जो समाचार निकलता था उसकी कटिंग भी बरामद हुई कि कैसे पुलिस वहाँ तक पहुँच गई और किस नंबर से, क्योंकि आप जानते हैं जब आ, कोई घटना का खुलासा होता है तो पुलिस अपनी वाहवाही में डिटेल्स ज़रूर कुछ न कुछ बता देती है। हालांकि इस संबंध में बहुत ही स्ट्रिक्ट हमारे एसएसपी अरुण कुमार साहब इस मामले में बहुत सख्त थे कि हमने कैसे वर्कआउट किया इसको इलेक्ट्रॉनिक सर्विलांस से, इसकी डिटेल्स बाहर ना निकलें, क्योंकि फिर वो उसकी काट अपराधी खोजेगा और फिर अगली अगले किसी अपराध में, किसी भी तरह के अपराध में फिर हमें अगर सर्विलांस की मदद लेनी होगी तो हम उस उस तरीके से, जिस तरीके से पहले की घटनाएं हमने अपराधियों तक पहुंच के खोली हैं, उसमें हमें दिक्कत होगी। लेकिन फिर भी नहीं यहाँ की दिल्ली पुलिस की ने कुछ घटनाओं के बारे में जो बताया वो पेपर कटिंग उनके पास थी। कलकत्ता और दीगर अलग शहरों में जो किडनैपिंग्स हुई थी या बड़े अपराध हुए थे, उसमें अपराधी तक पुलिस पहुँची कैसे, क्योंकि मोबाइल का चलन लगभग लगभग शुरू हो सभी जगह आ गया था। अट्ठानवे के बाद साल भर में ये मोबाइल की सेवा पूरे देश में शुरू हो गई थी। कॉल रेट भी अब पहले से कुछ सस्ती हो गई थी। इन तीनों लड़कों ने पूरा प्लान करके, और हम लोगों को दिक्कत भी इसी वजह से हुई क्योंकि सिम पर पता जो उस पर जो इन्होंने जिस आईडी से लिया, उस समय दो ही आईडी चलती थी। या तो आप अपना उसका बिजली के कनेक्शन का मीटर लगाएं, जो जेन्युइन लोग थे वो लगाते थे, या ड्राइविंग लाइसेंस। ड्राइविंग लाइसेंस लगा के लेने वाले सिम कार्ड वो मोर देन 50% फर्जी पाए गए, जो हम लोगों की उस समय की इन्वेस्टिगेशन में जिन जिन केसेस में हम लोगों ने इन्वेस्टिगेट किया था। एक ही ड्राइविंग लाइसेंस पे 20-20, 30-30 अलग-अलग कंपनियों के अलग-अलग सिम कार्ड खरीदे गए। ये थोड़ी सी दिक्कत आगे आने वाले टाइम में सभी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज़ को हुई। ऐसे ही एक फ़र्जी आई कार्ड पर इलाहाबाद से दो सिम कार्ड लिए गए। उन सिम कार्ड्स को अलग से नए मोबाइल पर सिर्फ रैंसम कॉल के लिए वो सिम कार्ड इस्तेमाल किए गए, और वो भी अलग अलग मोबाइल के सेट में लगा के। उस समय तक I M E I number के बारे में भी अपराधियों को या पब्लिक डोमेन में ये बात आ गई थी कि I M E I number अगर आ, आ, आपको अपने मोबाइल का पता है तो उस पर कौन सा सिम चल रहा है इस समय, इसकी जानकारी एस टी एफ वाले कर लेते हैं। तो उस प्रोसेस से बचने के लिए, उस प्रोसेस को स्किप करने के लिए इन लोगों ने बिल्कुल नए मोबाइल फ़ोन से ये सिम लगाकर ये रैंसम कॉल की, और तीन रैंसम कॉल इनके पिता श्री प्रकाश सिंह के पास आ गई थी, और सब में 50 लाख रुपए तैयार रखने की बात हुई थी। गिरफ्तारी के बाद इन लोगों ने बताया कि इनमें से दो लड़के संजय सिन्हा और पंकज सती ने एक कोई प्लॉट लिया था इलाहाबाद में, और इनका प्लान ये था कि जब हम यहाँ से पास आउट हो जाएंगे तो उसमें कुछ कंस्ट्रक्शन करवा के हम लोग अपना अलग से व्यवसाय शुरू करेंगे, अपना अलग से काम शुरू करेंगे। उस समय इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन का भी दौर था। उस समय धीरे धीरे एक्सपेंशन हो रहा था छोटे छोटे व्यवसाय को बढ़ावा मिल रहा था। तो इसका, इसके लिए इन्होंने, लेकिन तमाम कोशिश के बाद भी ये जो रिक्वायर्ड पैसा है वो इकट्ठा नहीं कर पा रहे थे और इनको ये लग रहा था कि शायद हम ये प्रोजेक्ट को टेक ऑफ ही ना कर सकें क्योंकि हमारे पास पैसा नहीं है। और फिर यही तरीका जो किसी भी क्रिमिनल माइंड में सबसे पहले आता है कि या तो भाड़े की हत्या, भाड़े पर हत्या करने के लिए बड़ा पैसा किसी को मिल जाए, हालांकि उसमें बड़ा कलेजा चाहिए, कलेजे वाले अपराधी ही ये करते थे या जो इसमें अभ्यस्त हो जाते थे वो करते थे, या फिर किडनैपिंग। किडनैपिंग में अगर चालाकी से आप उसको किडनैपी को कहीं रख पाते हैं और निगोशिएट करने की कला आप में आती है तो फिर आपको एक मुश्त पैसा कम समय में वहीं से मिल सकता है। ये सब सोच के इन लोगों ने ये किडनैपिंग की थी। इसमें भी कहने का आशय ये कि पुलिस और बाकी एजेंसीज़ इसी बात में लगी रहीं कि संभवतः ये भी किडनैपिंग उसी सिंडिकेट की है जिस सिंडिकेट ने पहले बड़ी किडनैपिंग्स लखनऊ में, प्रदेश में या देश के अलग-अलग हिस्सों में की है। अगला 30 अप्रैल निन्यानवे को, 30 अप्रैल निन्यानवे को हैदराबाद में वहाँ के बड़े व्यवसायी ललित गुप्ता के पुत्र अक्षय गुप्ता की किडनैपिंग हो गई। हैदराबाद पुलिस ने इसमें जो इनिशियल काम किया उनको ऐसा लगा कि इसमें जो रैंसम मांगने वाले लोग हैं वो संभवतः उत्तर प्रदेश से संबंधित हैं, तो इसलिए उन्होंने यूपीएसटीएफ की मदद मांगी कि यूपीएसटीएफ हमारी इसमें मदद करे, क्योंकि ऐसा प्रतीत होता है कि इसमें जो लड़के हैं या जो अपराधी शामिल हैं वो उत्तर प्रदेश के हैं। इसमें पाँच करोड़ की फिरौती मांगी गई और यूपीएसटीएफ को जो वाइस फाइल दी गई वो उस फाइल से उसमें हम लोगों ने जब प्रोसीड किया तो ये पता लगा कि फ़िरोज़ाबाद आगरा क्षेत्र का इनामी बदमाश, जिस पे उस ज़माने में पचास हज़ार रुपये का इनाम था, मुकेश यादव, इस इसने या इसके गैंग ने, इसके ग्रुप ने ये किडनैपिंग की है। बड़ी किडनैपिंग थी। वहाँ हैदराबाद में भी लोगों को, वहाँ के पुलिस को और बाकी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज़ को यही शक था कि ये भी वही बबलू श्रीवास्तव, डी कंपनी, अबू सालिम, छोटा राजन, इन लोगों में से ये जो बड़ा ग्रुप है, क्योंकि पाँच करोड़ की फिरौती मांगना और फिर उसको ले लेना सक्सेसफुली, ये शायद उन्हीं लोगों के बस का था और किसी के बस का नहीं है। मुकेश यादव की भी अपनी अलग एक हिस्ट्री है कि 1989 में इसी के सामने, इसी की आंखों के सामने ये इसके पिता की हत्या हो गई।
वो उस समय दसवीं कक्षा का छात्र था। एग्ज़ाम के ठीक पहले ये हत्या हुई और दसवीं का वो बोर्ड का एग्ज़ाम नहीं दे पाया। इसने अपने पिता की हत्या का बदला लेने के लिए नाजायज़ असलहों से कुछ लोगों के साथ मिल के जो उसमें एक अभियुक्त था मल्लू यादव। मल्लू यादव पर एक दिन अचानक कम उम्र थी, अचानक हमला कर दिया। मल्लू यादव बच गया और ये मौके पर पकड़ा गया, जेल चला गया। जेल से छूट के आया 1990 में। इसने जो एक दूसरे अभियुक्त थे इस कांड के, जोगिंदर यादव, इनकी और इनके साथ और बहुत से लोग थे, इनके ऊपर स्टेन गन से हमला किया। इसके मुकेश के साथ भी कई लोग थे और स्टेन गन से हमला करके जोगिंदर यादव को छलनी कर दिया और इस तरह से अपने पिता का बदला लिया। बाद में हम लोगों ने जब इसको गिरफ़्तार किया सात मई को, सात मई निन्यानवे को मुकेश यादव को हैदराबाद में ही गिरफ़्तार किया। सारी टीम हम लोगों की हैदराबाद में जाके पड़ गई और वहाँ इसे एक तगड़ी मुठभेड़ में एक अच्छी मुठभेड़ हुई। ये बच गया, जान इसकी बच गई, लेकिन इसको हम लोगों ने गिरफ़्तार किया और यूपी एसटीएफ के उस कार्य प्रणाली की उस समय के आंध्र प्रदेश के डीजीपी महोदय ने भूरी भूरी प्रशंसा की, प्रेस कॉन्फ्रेंस करके प्रशंसा की कि बहुत ही प्रोफेशनल यूनिट है ये यूपी पुलिस की, और जिसकी वजह से ये सकुशल लौट आया अक्षय गुप्ता और यहाँ पर पुलिस की और छीछा लेदर होने से बच गई। डिटेल इंट्रोगेशन में ये पता लगा कि भाई आप उस समय स्टेन गन का इस्तेमाल बहुत निन्यानवे में, वो भी फिरोज़ाबाद जैसी जगह में, उसके पहले स्टेन गन के इस्तेमाल से कोई इस तरह की बड़ी हत्या नहीं हुई थी वहाँ। बड़े शहरों में ज़रूर ए के फोर्टी सेवन का प्रयोग हो चुका था, लेकिन फिरोज़ाबाद जैसी जगह में स्टेन गन का प्रयोग इस तरह की हत्या में कम हुआ था। पुलिस ने जब उसकी प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन की तो ये पता लगा कि इसका एक दोस्त है मनोज भारती उर्फ राजीव भारती, जिसके पिता एक कस्टम अधिकारी हैं, अलीगढ़ का रहने वाला है, और ये आर्म्स की, आर्म्स का शौक़ है, इसे आर्म्स की स्मगलिंग में आ गया है। इस तरह के बड़े आर्म्स ये कश्मीर से या बॉर्डर के और कहीं से ले लेता है और बाद में लाके पश्चिमी उत्तर प्रदेश के अलग-अलग जो अपराधी गैंग हैं उनको बेचता है। इसी तरह की एक तस्करी में जिसमें ये एक ए के फोर्टी सेवन और तीन नाइन एम एम की पिस्टल लेके जम्मू से चला था और मिलिट्री पुलिस ने इंटरसेप्ट किया था कहीं पर और ये असलहे इसके पास से बरामद हुए थे। तब से ये जम्मू जेल में बंद था। अभी दो साल तीन साल पहले तक ये जम्मू जेल में ही था और अभी हाल का पता नहीं है कि ये वहाँ से जेल से छूटा, ट्रायल हुआ, सज़ा हुई कि नहीं, ये बहुत अपडेट मेरे पास अभी नहीं है। फिर मेरा कहना था कि ये जो इस तरह की किडनैपिंग ये उसी तरह की थी जिस तरह की बड़े वाले सिंडिकेट किया करते थे। सत्तानवे के मिड सत्तानवे से शुरू होके और निन्यानवे तक जो बड़े सिंडिकेट थे, जो दुबई से, पाकिस्तान से, कराची से, नेपाल से, मलेशिया से, सभी भारतीय थे, सभी या तो छोटा राजन के <clears throat> लोग थे या दाऊद इब्राहिम के लोग थे या फिर बबलू श्रीवास्तव के के सिंडिकेट में वो काम करते थे। ये सारी किडनैपिंग जिनका अभी मैंने जिक्र किया, चाहे वो एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूट का हो, चाहे वो हैदराबाद के व्यवसायी का हो, चाहे हरिद्वार के डॉक्टर तनेजा का हो, <clears throat> इनका स्केल वही था। इनमें उसी तरह की, उसी मैग्नीट्यूड की डिमांड, फिरौती की डिमांड की गई थी, लेकिन ये लोकल लोग निकले, ये स्थानीय जो जिसको कहते हैं कि ये स्थानीय बदमाश निकले, जो पुरानी किडनैपिंग्स के किस्से सुन सुन के और उनको ये लगता था कि ये बहुत आसान काम है और इससे बहुत कम समय में हमारी आर्थिक स्थिति में सुधार हो जाएगा। अगली किडनैपिंग हुई 11 अक्टूबर निन्यानवे को मेरठ पेट्रोल पंप के मलिक हरेंद्र सिंह का अपहरण हुआ। फिर इसमें वही 50 लाख के आसपास फिरौती मांगी जाने लगी। फिर एसटीएफ भाग के गई। हर बार यही लगता था कि अगर ये उधर वाले निकले तो अरेस्ट इनकी नहीं हो पाएगी, लोकल जो ऑपरेटर्स हैं सिर्फ वो पकड़े जाएंगे और पैसा लेके वो वहाँ दुबई में या नेपाल में या बैंकॉक में मस्त होके पड़े होंगे, हम उनका कुछ नहीं कर पाएंगे। ये जैसे ये लगता है कि हमारे सब कुछ तमाम प्रयास के बावजूद भी ये मुंह चढ़ाते हैं वहाँ से, क्या कर लिया, और एक के बाद एक के बाद एक के बाद किडनैपिंग होती रहती है। तो इसी दर से फिर पूरी टीम मेरठ पहुंच गई। तब तक हमारी मेरठ की एक इकाई भी खुल गई थी, एक छोटी सी टीम मेरठ में स्टेशन रहती थी, पुलिस लाइन में उनका मेरठ पुलिस लाइन में एक टेम्परेरी ऑफिस भी खोल दिया गया था। हम लोग वहाँ पहुँचे, फिर उसी तरह से वो अब इतना सेट हो गया था ये कि बहुत ढेर सारे नंबर्स इस सिंडिकेट के हम लोगों के पास थे, इस कार्टेल के हम लोगों के पास थे कि एक दिन या दो दिन में ये तय हो जाता था कि ये इनके द्वारा ही किडनैपिंग की गई है या किसी और ने ये किडनैपिंग कराई है।
लेकिन इस किडनैपिंग में तीस, ग्यारह अक्टूबर की ये किडनैपिंग थी और तीस अक्टूबर को इसमें हरवीर सिंह सन ऑफ मलखान सिंह, मुजफ्फरनगर जानसठ का रहने वाला, और संजीव जाट, ये दो अपराधी जो स्थानीय अपराधी थे, इनको अरेस्ट किया गया और उससे पूरी किडनैपिंग की इनकी कहानी हम लोगों की हम लोगों की नॉलेज में आई। इसमें भी बिल्कुल स्थानीय अपराधी जो बिल्कुल निकल रहे थे और कम समय में ज़्यादा पैसे की लालसा थी और अच्छे हथियार जिनके पास आ गए थे, वो उसका उपयोग करके इस तरह से किडनैपिंग किया करते थे। यहाँ एक घटना और हुई 2000 में, 22 अप्रैल 22 अप्रैल 2000 में एक घटना हुई जिसमें तीन अपराधी पकड़े गए, ज्ञानचंद्र श्रीवास्तव, राकेश चौरसिया और प्रमोद तिवारी। ये तीन अपराधी यहाँ पकड़े गए रेलवे स्टेशन पे। हालांकि ये टिप ऑफ हम लोगों को किसी बड़ी एजेंसी से मिला था कि ये वहाँ से चले हैं, इनकी सारी बात ओवरसीज़ यानी दुबई से हो रही है, दुबई के नंबर से हो रही है और ये फजलुर रहमान के उस इरफान गोगा के सिंडिकेट यानी फजलुर रहमान के से इन लोगों की बात लगातार चल रही है। लेकिन उस समय ये स्पष्ट नहीं हो रहा था कि ये अहमदाबाद जा रहे हैं तो क्या किसकी किडनैपिंग के लिए जा रहे हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा कोड में बात करने लगे थे। धीरे धीरे करके इनकी ढेर सारी किडनैपिंग्स जो उत्तर प्रदेश सेंट्रिक थी वो एसटीएफ ने विफल कर दी थी। बाकी में दिल्ली और मुंबई पुलिस को भी कुछ सफलता मिली थी, उसके काफ़ी गैंग मेंबर जेलों को भेज भेजे जा चुके थे। पुलिस की परेशानी ये थी कि उन्हें ये नहीं पता लग पा रहा था कि ये आखिर किस व्यवसायी की या किस बड़े आदमी की किडनैपिंग के लिए ये यहाँ से चले हैं, क्योंकि वही टेंडर खींचने की बात जो टिपिकल वोकेबुलरी है मुंबई के अंडरवर्ल्ड की, और जिससे थोड़ा सा अलग है, अलग कोड इस्तेमाल करता था बबलू श्रीवास्तव। अब धीरे धीरे हम लोगों को सारे गैंग के कोड्स का भी पता लग जाता था। अगर एक भी वॉइस फाइल मिल जाए और उसमें एक दो कोड भी मिल जाएं तो ये अंदाज़ लग जाता था कि ये किस गैंग के लोग होंगे। तो इसी तरह से फजलुर रहमान की जो इनसे बात होती थी, जब ये टेंडर की बात करने लगे तो ये समझ गए कि ये वही कार्टेल है जो दुबई में बैठ के ऑपरेट करता है और संभवतः बबलू श्रीवास्तव, चूँकि बबलू श्रीवास्तव का उस समय कम्युनिकेशन नेटवर्क सीबीआई ने बिल्कुल तोड़ के रखा था। सीबीआई इन्वेस्टिगेट कर रही थी, नैनी जेल से जो ऑपरेशंस हुए थे जिसमें बड़ी बड़ी किडनैपिंग्स की गई थी, तो बबलू श्रीवास्तव तो कम्युनिकेशन के बाहर था, इसलिए ये फजलुर रहमान की बात हुई और ये तीन हम लोगों ने पकड़ लिए रेलवे स्टेशन पे, लखनऊ के चारबाग रेलवे स्टेशन पे। जब इनको ला के इनसे सस्टेन्ड इन्वेस्टिगेशन इंटरोगेशन किया गया तो बहुत ही चौंकाने वाली बात आई। इन्होंने ये बताया कि निरमा साबुन के मालिक की किडनैपिंग के लिए कहा गया था। लोकल वहाँ पे इनको तीन लड़के और मिलते। पहले से ही वहाँ पर एक अहमदाबाद में एक फ़्लैट, एक गाड़ी और एक दोपहिया वाहन का इंतज़ाम कर लिया गया था। ये वहाँ पहुँचते रैकी भी कर ली थी। कैसे इनको उठाना है, कहाँ से इनको उठाना है, ये सारा प्लान बन गया था। इन लोगों को रिसीव करने के लिए वहाँ मुंबई वीटी पर वहाँ के लोकल गैंग के लोग आते, इन्हें स्थापित कर दिया जाता और एक हफ्ते के भीतर ही ये किडनैपिंग हम लोगों को इसका, इसको अंजाम तक पहुँचाना था। ये बहुत ही गंभीर घटना होती अगर ये इसके पहले यहाँ न पकड़े जाते। आज का ये पार्ट इसी बात के लिए कि बड़े किडनैपिंग्स के आड़ में छोटे-छोटे जो अपराधी गिरोह थे ये भी पनपने लगे थे और अब एक एक करके ये भी एसटीएफ के राडार पे आ रहे थे और एसटीएफ ने कुछ को इसमें न्यूट्रलाइज़ कर दिया, कुछ बड़े गैंग्स का पूरा का पूरा पर्दाफाश हो गया, कुछ के बड़े ऑपरेटर्स जो लोकल ऑपरेटर्स हैं ये सलाखों के पीछे भी चले गए। आज का आज बस यहीं तक। कल फिर कुछ जो टेरर नेटवर्क पे उस समय काम कर रहे थे हम लोग यूपी एसटीएफ में, जो हमारे ज़िम्मे डाला गया था, उसमें जो एसटीएफ को सफलताएं मिली थी वो हम आप सबके सामने ले आएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।